नारी के नाम अनेक, ललना, नारी, रमणी, कांता, वनिता और महिला। जैसे उसके नाम होते हैं उसके रूप भी उतने ही होते हैं। कहते हैं रिश्तों की डोर को थामे रखती है, रिश्ते की डोर को थामे रखती है, ना समझने को वो समझने लगती है, लगती है वो किसी आशीर्वाद से जो परिवार को एक सूत्र में बांधे रखती है, बांधे रखती है। हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, मैं anchor Ranjana Jain इस महिला दिवस के उपलक्ष्य पर खास तौर से अपने चैनल पे आप सभी का स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। दोस्तों, आप जानते हैं कि 8 मार्च को महिला दिवस आ रहा है, यानी women's डे, और इस women's डे को आप खास बनाना चाहते हैं, उन महिलाओं के प्रति अपने सम्मान को व्यक्त करना चाहते हैं, तो एक खास वीडियो आज आपके लिए। एक महिला होना मेरे लिए बहुत बड़ी गर्व की बात है और आज ऐसे मौके पर मैं इसके ऊपर एक वीडियो बना रही हूँ, ये मेरे लिए और ख़ास बात हो जाती है। तो आज महिलाओं के प्रति सम्मान को यदि वक्त कर, व्यक्त करने का मौका अगर आपको मिलता है और इस महिला दिवस के उपलक्ष्य पर आप यदि एक धमाकेदार speech देना चाहते हैं और अपनी बात को, नारी के सम्मान को सबके सामने व्यक्त करना चाहते हैं, तो एक खास वीडियो आज आपके लिए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का एक खास वीडियो, महिला दिवस की speech. शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। पूरे विश्व में 8 मार्च को महिला दिवस मनाया जाता है और ये खास दिन बहुत खास होता है। इस खास दिन को सेलिब्रेट करने का मुख्य उद्देश्य ये होता है कि इतिहास में किए गए कार्यों की, जो महिलाओं के द्वारा उल्लेखनीय कार्य या सराहनीय कार्य किए जाते हैं, उनको सम्मानित करने का दिन होता है, उनकी प्रशंसा करने का दिन होता है, उन्हें वो प्रेम और स्नेह देने का वक्त होता है। इसलिए इस खास दिन को महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है। लोग कहते हैं कि बेटियों के कोई घर नहीं होते, लेकिन मेरा मानना है कि बेटियों के बिना कोई घर नहीं होता है, क्योंकि बेटियां तो वो होती है जो एक कुल को नहीं, दो दो कुल को संभालती है। इसीलिए तो किसी ने क्या खूब कहा है कि ओस की एक बूंद सी होती है बेटियां, ओस की एक बूंद सी होती है बेटियां, मुट्ठी में भरे नीर सी होती है बेटियां। अरे रोशन करेगा बेटा तो बस एक ही कुल को, दो दो कुल की लाज धोती है बेटियां, दो दो कुल की लाज धोती है बेटियां। ऐसी होती है ये बेटियां। और बेटियां यानी कि महिला, नारी एक शक्ति होती है और कहते हैं नारी शक्ति सबसे बड़ी शक्ति होती है। ये दुनिया भर में 8 मार्च को जो महिला दिवस मनाया जाता है, ये विशेष तौर से दुनिया भर की महिलाओं में जो भेदभाव रहता है उसको ख़त्म करने के लिए मनाया जाता है और इस खास दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। उनके आर्थिक राजनीतिक सुधार हो, उनमें उनका विकास हो और उनकी सराहनाओं पर गौर किया जाए, उनके द्वारा जो अच्छे कार्य किए गए हैं उनका एक मापदंड बनाया जाए और उनके कार्य की सराहना करते हुए उन्हें आगे बढ़ने के लिए और प्रेरित किया जाए। इसका मुख्य उद्देश्य होता है महिला दिवस को मनाने का।
आज एक मैं महिला हूँ, मुझे इस बात का गर्व है और मैं आज अपने खुद के लिए ये बात आप तक पहुँचा रही हूँ, ये मेरे लिए और भी बड़ी खुशी की बात है। इस महिला दिवस के उपलक्ष्य पर आज मुझे कुछ बोलने, अपने भाव को व्यक्त करने का मौका मिला है। यानी मैं खुद से खुद को बताना चाहती हूँ कि आज एक महिलाओं की क्या अहमियत होती है। तो इस वीडियो के माध्यम से एक जनचेतना सब तक पहुँचाना चाहती हूँ। कहते हैं कि गर्भ से लेकर गलियों तक कोई सुरक्षित नहीं है नारी। डरो ऊपर वालों से, आता वक्त पड़ेगा सब पर भारी, सब पर भारी। हम आज आए दिन देखते हैं कि नारी का किस तरह शोषण हो रहा है, उसके आत्मसम्मान को किस तरह आघात किया जा रहा है, उसकी शक्ति को किस तरह से क्षीण किया जाता है। और जब एक नारी का आत्मसम्मान टूटता है तो सही मायने में उसकी शक्ति बिखर जाती है, उसका शोषण होता है। जिस तरह से हम देखते हैं कि आज आए दिन कितने ऐसे केस होते हैं, रेप केस होते हैं, जिसको देखकर सुनकर हमारी रूह कांप जाती है। तो ये हमारे देश की सबसे बड़ी विकट परिस्थिति है। इसका प्रभाव हमारे देश के विकास पर भी पड़ता है। जब एक नारी की शक्ति टूटती है तो कहीं न कहीं उसके आत्मसम्मान को बहुत आघात लगता है और वो हमारे देश के लिए बहुत बड़ा खतरा बन सकती है। इसलिए आज हम देखते हैं कि हम साल में एक दिन महिला दिवस को मनाते हैं, यानी women's डे को मनाते हैं, और फिर हम भूल जाते हैं। तो क्या नारी के सम्मान के लिए एक दिन काफ़ी होता है? क्या हम एक दिन से हम नारी की स्थिति में सुधार ला सकते हैं? बिल्कुल नहीं। अगर हम हर वक्त कोई ये संकल्प ले ले कि वो हर क्षण हर व्यक्ति नारी का हरदम सम्मान करेगा, तो हमें एक दिन के women's डे को मनाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक दिन का women's डे ना आर्थिक स्थिति उसकी बदल सकता है, ना उसकी स्थिति को बदल सकता है, ना उसकी स्थिति को सुधार ला सकता है और ना ही हमारे देश का विकास हो सकता है। इसलिए ये संकल्प होना चाहिए हर व्यक्ति को कि वो नारी का प्रतिदिन सम्मान करेगा, हर क्षण सम्मान करेगा। जैसे अपने घर की बहू बेटी होती है, वैसे ही दूसरों की बहू बेटियों का भी सम्मान करेगा। अगर ये संकल्प हर व्यक्ति ले ले तो वो दिन दूर नहीं जब दुनिया में नहीं बल्कि विश्व में हर नारी अपने आप को सेफ फील करेगी और खुलेआम इन सड़कों पर घूम सकेगी और उस मर्यादा को आत्मसात करते हुए देश के विकास में सहायक बनेगी। अगर ये संकल्प हम सब ले ले तो, हर व्यक्ति ले ले तो, क्योंकि नारी का सम्मान हर क्षण होना चाहिए। ये इस महिला दिवस की खास उपलब्धि होगी। तो आज ये कहना चाहूँगी मैं कि घर को स्वर्ग बनाती है नारी, घर को स्वर्ग बनाती है नारी, घर की इज्जत होती है नारी। अरे देवी देवता भी जिसकी पूजा करते हैं, देव भी जिसकी पूजा करते हैं, ऐसी प्यारी मूरत होती है नारी, ऐसी प्यारी मूरत होती है नारी।
तो आज महिला दिवस के इस उपलक्ष्य पर आज एक खास संदेश मैं सबके लिए देना चाहती हूँ कि नारी का सम्मान हम सबको करना चाहिए, क्योंकि वो एक देवी का रूप होती है, एक बहन के रूप में, एक माँ के रूप में, एक बेटी के रूप में, और हर रूप उसमें समाया होता है। और जब देवी का रूप उसको मिलता है तो वो पूजनीय होता है। इसलिए हर नारी का सम्मान हमारे हमारे शब्दों के माध्यम से, हमारी भावनाओं के माध्यम से हर क्षण होना चाहिए। तो आज इस महिला दिवस के उपलक्ष्य पर मूल बात यही होती है, अगर निष्कर्ष के तौर पे ये कहना चाहूँ तो कह सकती हूँ कि महिलाओं के बिना मनुष्य जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती है और समाज में उनका जो योगदान है उसको भी हम नहीं भूल सकते हैं, क्योंकि महिलाओं ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है, हर चीज़ में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है और कंधा से कंधा मिलाकर चली है और आज हमारे देश को विकास में एक बहुत महत्वपूर्ण हाथ रहा है। अगर हर व्यक्ति उसका सम्मान करे, हर वक्त उसको सम्मान दे और इज्जत दे, तो ये समाज हमेशा परिवर्तित हो सकता है और ये समाज बनता है हम सब लोगों से मिलकर। जब हम सब उनका सम्मान करेंगे, हर व्यक्ति उनका सम्मान करेगा, तो वो हमारी दुनिया को और खूबसूरत बना सकती है, हमारी समाज को खूबसूरत बना सकती है और एक नया स्वरूप और एक नया आकार दे सकती है। इसलिए महिलाओं का सम्मान हर क्षण करे, हर वक्त करे। उसके प्रति प्रेम, स्नेह और सम्मान आपकी आँखों में दिखना चाहिए, आपके भावों में दिखना चाहिए, आपके शब्दों में दिखना चाहिए। ये इस महिला दिवस का मुख्य उद्देश्य होता है और यही संदेश मैं आप सब तक पहुंचाना चाहती हूँ कि नारी का सम्मान करें, क्योंकि नारी इस हक के लायक होती है, उसे वो प्यार और सम्मान मिलना चाहिए। और कहते हैं, आज अपनी बात को इस तरह से कहकर मैं विराम चाहूँगी। और आज इस महिला दिवस के उपलक्ष्य पर, इस women's day पर एक महिला होने के नाते मैं आज यही कहना चाहूँगी, एक अपना स्वरूप बताते हुए मन की बात जब आ रही है तो आप तक पहुंचाना ज़रूरी समझती हूँ और कहना चाहती हूँ कि किसी ने क्या खूब कहा है कि दिन की रोशनी ख्वाबों को बनाने में गुजर गई, अजी दिन की रोशनी ख्वाबों को बनाने में गुजर गई, रात की नींद बच्चों को सुलाने में गुजर गई। जिस घर में मेरे नाम की तख्ती भी नहीं, अरे जिस घर में मेरे नाम की तख्ती नहीं, सारी उम्र उस घर को सजाने में गुजर गई, सारी उम्र उस घर को सजाने में गुजर गई। हर किसी औरत का यही सपना होता है कि मेरा घर अपना हो, मेरा एक छोटा सा संसार हो। जब वो सब कुछ छोड़ कर आती है और कहते हैं कि जब एक घर को छोड़कर आती है तो दूसरा घर अपना बन जाता है और इस घर को स्वर्ग बना देती है। अनचाहे रिश्तों से जुड़कर सबको एक सूत्र में बांध लेती है। ये और कोई नहीं कर सकता, सिर्फ एक नारी कर सकती है, क्योंकि नारी में शक्ति है सारी, तो क्यों कहें हम उसको बेचारी। आज इस women's day पर आज अपनी सशक्त ताकत को आप लोगों के सामने, अपने जज्बे को अपने सामने रखकर मुझे बड़ा फ़ख्र हो रहा है कि इस महिला दिवस पर मैं अपनी भावों को आप तक पहुंचा रही हूँ। तो चलिए दोस्तों, एक छोटी सी speech की जो स्क्रिप्ट मैंने आप लोगों से शेयर करी है, उम्मीद करती हूँ कि ये speech की स्क्रिप्ट आप लोगों को पसंद आई होगी। और आज इस महिला दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं देती हूँ और यही कहूँगी कि हरदम आप नारी का सम्मान करिए। तो दोस्तों, सबसे पहले शुरुआत मैं यहीं से करती हूँ कि नारी का सम्मान होना चाहिए और आप नारी के प्रति वाकई में सम्मानित रूप से आप व्यक्त करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप मेरी वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें और मुझे यूं ही मोटिवेट करते रही हैं। और साइड में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरा हर आने वाला नया वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो, तो दोस्तों, फिर तब तक के लिए, फिर अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात करूंगी। तब तक के लिए जय जिनेंद्र, बाय, टेक केयर।